किस्मत न दे यारी तो क्या करे फौजदारी, और जब किस्मत दे यारी तो क्यों हो ख्वारी। यानी कि भाग्य से ही अच्छे दोस्त मिलते हैं। लाख जतन करने के बाद भी पाकिस्तान को अच्छे दोस्त नहीं मिले। जहां एक तरफ तुर्की ने धोखा दे दिया तो वहीं सऊदी अरब ने दुलत्ती मार दिया, और अब चीन भी कुछ वैसा ही कर रहा है। इन सब के बीच भारत ने सीमा पर पाकिस्तान के लिए खास प्रबंध कर दिया है, जिसके बाद अब अगर घुसने के लिए कोई भी पाकिस्तानी सैनिक या उसके पिट्ठू कोशिश करते हैं तो उनका बुरा हाल होने वाला है। आखिर ऐसी कौन सी व्यवस्था कर रही है भारतीय सरकार? वहीं दूसरी तरफ अचानक से दक्षिण कोरिया क्यों पहुंचे हैं सेना प्रमुख मुकुंद नरवणे? और कहा तो ये भी जा रहा है कि इनके बाद एक बहुत ही खास इंसान जो कि अपने आप में हस्ती रखते हैं, वो भी दक्षिण कोरिया जरूर पहुंचेंगे। आखिर ऐसी कौन सी बात है और अचानक से दक्षिण कोरिया भारत के लिए इतना महत्वपूर्ण क्यों हो गया है? वहीं तीसरी तरफ ईरान और इजराइल में ऐसा लगता है जैसे कि अब लड़ाई होकर रहेगी। ईरान के साथ इजराइल ने कुछ ऐसा ही कर दिया है। इसके अलावे बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। सोमवार को ईरान ने इजराइल को ये कहा है कि लाल रेखा को पार नहीं करे, वरना इसका अंजाम सही नहीं होगा। आखिर लाल रेखा को पार करके इजराइल ने ऐसा क्या कर दिया है? वैसे तो पूरी दुनिया जानती है कि जब से इजराइल ने कथित तौर पर परमाणु वैज्ञानिक फखरीजादेह को ऊपर पहुंचाया, तब से ईरान और इजराइल के बीच रिश्ते बहुत ही गंदे वाले दौर में चले गए। ईरान और अमेरिका के बीच 2018 के बाद से ही, जब से Trump ने सत्ता संभाली, तब से तनाव बढ़ते चले गए, क्योंकि संयुक्त राज्य अमेरिका ने ईरान से अपने परमाणु समझौते को वापस ले लिया और उसके बाद 2019 में दोनों कट्टर दुश्मन एक बार फिर से लड़ाई की कगार पर आ गए थे, जब सोलेमानी वाला कांड हुआ था। इसके बाद भी मामला रुका नहीं है। अब अंदाजा ये लगाया जा रहा है कि कहीं अपने अंतिम महीने में Trump कुछ ऐसा ना कर दे जो कि ईरान और पूरी दुनिया के लिए एक नया बखेड़ा हो जाए, क्योंकि जिस तरह से हालात बदल रहे हैं उसे देखकर ऐसा ही लग रहा है।
इजराइल ने अपने पनडुब्बियों को पहुंचाना शुरू कर दिया है। इजरायली मीडिया के अनुसार उनके देश की पनडुब्बी स्वेज नहर को पार कर चुकी है और खाड़ी देश ने भी एक रिपोर्ट में यह बताया है, लेकिन इसकी आधिकारिक तौर पर पुष्टि नहीं हुई है कि पनडुब्बी स्वेज नहर के पास पहुंची है। अब खबर ये आ रही है कि जहां एक तरफ इजरायली पनडुब्बी स्वेज नहर पास कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ अमेरिकी nuclear submarine Strait of Hormuz में सोमवार को दिखी थी। अब इससे अंदाजा ये लगाया जा रहा है कि कहीं बाइडेन के आने से पहले ही Trump कोई बड़ा खेल न कर दें। इसलिए ईरान ने चेतावनी दी है कि लाल रेखा को पार करने की कोशिश न किया जाए, यानी कि ईरानी सीमा में घुसने की कोशिश बिल्कुल भी न किया जाए, वरना ये एक बड़ा रूप ले लेगा। वहीं दूसरी तरफ अचानक से भारतीय सेना प्रमुख मुकुंद नरवणे दक्षिण कोरिया पहुंचे हैं, जिसके बाद कई तरह के कयास लगाए जा रहे हैं कि आखिर वो ऐसा क्यों कर रहे हैं। इससे पहले वो कतर भी पहुंचे थे और अचानक से यूएई भी पहुंचे थे और ठीक उससे पहले Nepal पहुंचे थे। वैसे ये सभी एक रणनीति का हिस्सा है, बेवजह वह कहीं भी नहीं जा रहे हैं और इस रणनीति के तहत भारत एक मजबूत उद्देश्य की पूर्ति कर रहा है। इसी महीने शुरुआती समय में नरवणे ने यूएई और सऊदी अरबिया की यात्रा करी थी और वहां भी अपने रक्षा संबंधों को बढ़ाया था। नवंबर में इन्होंने Nepal की यात्रा करी थी और जहां उनको नेपाली आर्मी का जनरल की उपाधि मिली थी। अक्टूबर में नरवणे म्यांमार गए थे और साथ में हर्षवर्धन श्रृंगला भी गए हुए थे, जो कि विदेश सचिव हैं। इसमें गौर करने वाली बात यह है कि पूरे इतिहास को उठाकर देखेंगे तो कभी भी भारतीय आर्मी की चीफ की इस तरह से यात्रा और इस तरह से रणनीतिक पहल नहीं देखी गई थी। और 2020 यह इतिहास में पहला साल है जब इंडियन आर्मी चीफ दक्षिण कोरिया गए हैं। दक्षिण कोरिया में जहां उनका स्वागत बहुत ही अच्छे तरीके से किया जा रहा है, वहीं इस पूरे मीटिंग का मुख्य उद्देश्य है रक्षा संबंधों को बढ़ाना। भारत की तरफ से जहां जो म्यूचुअल लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट बना हुआ है साउथ कोरिया और भारत के बीच में, कि वो अपने अपने पोर्ट का इस्तेमाल करने देंगे युद्धपोतों के लिए और मालवाहक जहाज़ों के लिए, उसको और आगे बढ़ाकर वायुसेना और थल सेना तक तक एक दूसरे की मदद करने के लिए बढ़ाने की कोशिश में लगा हुआ है भारत। वहीं दूसरी तरफ जिस तरह से K nine Vajra artillery guns India दक्षिण कोरिया के साथ मिलकर बना रहा है, उस तरह से और भी कई हथियार बनाने के बारे में दोनों के बीच समझौता हो सकती है। और अब बात करेंगे कि आखिर दक्षिण कोरिया ये सब करने को क्यों तैयार हो गया है। तो दरअसल चेक गणराज्य की एक रिपोर्ट आई है और इससे पहले Germany की भी एक रिपोर्ट आई थी, जिसमें ये कहा गया था कि पाकिस्तान और चीन मिलकर ऐसे गठबंधन बना रहे हैं जो कि छिपित हैं और एक दूसरे की मदद करते हैं। जैसे कि पाकिस्तान पर आरोप यह लगता आया है कि वह उत्तर कोरिया और ईरान को न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी देता है। वैसे आप सोचेंगे कि उत्तर कोरिया के मामले में पाकिस्तान कहाँ से आ गया, तो इन दोनों के बीच में सबसे बड़ा लिंक है चीन। कहा यह जाता है कि चीन के जरिए पाकिस्तान का लिंक बनता है उत्तर कोरिया से और यह उत्तर कोरिया को न्यूक्लियर हथियारों का टेक्नोलॉजी देता है। कहा तो ईरान के बारे में भी ऐसा ही कहा जाता है कि उसने भी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी पाकिस्तान से ही हासिल करी है। अब दक्षिण कोरिया और भारत आपस में इंटेलिजेंस शेयरिंग के लिए एक बड़ा एग्रीमेंट कर सकते हैं, जिसके तहत दक्षिण कोरिया के पास जो भी सूचनाएं होंगी पाकिस्तान और चीन से संबंधित, वह सूचनाएं वह भारत को देगा और भारत के पास पाकिस्तान और चीन से संबंधित या दक्षिण कोरिया से संबंधित किसी भी तरह की सूचनाएं होंगी तो वह भारत उन्हें देगा। इसलिए इस दौरे को काफी खास माना जा रहा है। यह बिल्कुल पाकिस्तान और चीन पर नकेल कसने के लिए बहुत ही कारगर सिद्ध होने वाला है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या दक्षिण कोरिया के साथ भारत की ये साझेदारी बहुत जरूरी है? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।